नमस्कार, Shahjigarden में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबको एक बात कहना चाहूँगा कि अगर फ्रेश और अच्छा खाना है तो फ्रेश और अच्छा खुद से ही उगाना पड़ेगा। तो अच्छा उगाने की शुरुआत होती है हमारी मिट्टी से। हमें किसी भी फल, फूल या सब्जी को उगाने के लिए जो हमारी मिट्टी है उसका अच्छा और उपजाऊ होना बहुत ज़रूरी है। terracegardening के पार्ट 1 में मैंने आपको छत पर बिना ग्रो बैग बगीचा कैसे तैयार करें उसके बारे में बताया था। अगर आपने मेरा वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के वो वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए बात करते हैं कि कैसे इस मिट्टी को तैयार किया जाए और हम कैसे अपनी फल, फूल और पौधों को मिट्टी को अच्छे से तैयार करके उनसे अच्छे से अच्छा रिजल्ट ले पाएँ। दोस्तों, मिट्टी हमारे पौधे की ग्रोथ का आधार होती है। अगर मिट्टी अच्छी नहीं होगी तो हमारा पौधा कभी भी अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगा। तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूं। तो चलिए देखते हैं कि उस मिट्टी को कैसे तैयार करना है। तो दोस्तों, हमें सबसे पहले 50% नॉर्मल मिट्टी लेनी है। आप इस मिट्टी को किसी भी खाली Khet, नर्सरी या माली से ले सकते हैं। और जब आप मिट्टी ले लें तो इसको थोड़ी देर के लिए धूप में सुखा दें, ताकि इससे अनवांटेड बैक्टीरिया और इसमें जो भी अनवांटेड कीट हैं वो इस मिट्टी से हट जाए। दूसरी चीज़ जो हमको लेनी है वो है कोकोपीट। अगर आपको लाइट वेट soil mix बनाना है तो आप कोकोपीट को ज़्यादा मात्रा में यूज़ करें। और दोस्तों, आप इसको भी अमेज़ॉन या किसी नर्सरी से परचेज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये ना मिल रही हो तो आप इसकी जगह पे लकड़ी का जो बुरादा होता है या जो गेहूं का भूसा होता है उसको भी यूज़ कर सकते हैं। हमने ये सारी चीज़ें इसलिए ली है क्योंकि एक तो ये हमारी जो soil mix जो हमने बनाया है उसमें पानी को जमा नहीं होने देती और हमारे प्लांट के लिए मिट्टी में अच्छा मॉइस्चर बना करके रखती है। और हम जब भी अपने प्लांट में कोई भी फर्टिलाइज़र या खाद का यूज़ करते हैं तो ये उसको स्टोर करके रख लेता है और जब भी हमारे पौधों को ज़रूरत होती है तो ये उनको टाइम टू टाइम प्रोवाइड करता रहता है। तीसरी चीज़ जो हमको लेनी है वो है नीम की पत्तियों का पाउडर। दोस्तों, आप जितना भी soil mix बना रहे हैं उसका 10% आपको नीम की पत्तियों का पाउडर लेना है। नीम की पत्तियों का पाउडर हमारे पौधों में जो रस चूसने वाले कीड़े होते हैं उनसे भी मुक्ति दिलाता है। और अगर हमारे पौधों में कोई फंगस लगती है तो ये उनको उससे भी बचाता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि ये हमारे पौधों को हमेशा रोग मुक्त रखता है। तो मैं आपको इसको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप इसको अपने soil mix में ज़रूर यूज़ करें। और अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसकी जगह पे हल्दी का भी यूज़ कर सकते हैं। हल्दी भी सेम इसी काम को करता है। अगर आप मेरे को कहेंगे तो मैं आपके लिए इस पे एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा कि आप नीम की पत्तियों का पाउडर कैसे बनाएं और इसको अपने गमले या मिट्टी में कैसे यूज़ करें। अगर आपको इस पे वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। लास्ट और मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हमारी मिट्टी को सबसे अच्छा और उपजाऊ बनाएगा वो है वर्मी कंपोस्ट। आप वर्मी कंपोस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं और अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसकी जगह पे काव डंग, जो गोबर की खाद होती है, उसको भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप इसमें जो आपने अपने किचन वेस्ट से मैन्योर तैयार किया है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, जब आप इन सारी चीज़ों को ले लें उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लें। जब आप इसको मिक्स कर लेंगे तो आपकी मिट्टी कुछ इस प्रकार की दिखाई देगी। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। आप भी अपने kitchen garden, फल फूल सब्जी की मिट्टी इसी प्रकार से तैयार कीजिए। फ्रेश खाइए, हेल्दी रहिए, खुश रहिए। Shahjigarden के साथ बने रहिए। अपना प्यार इसी प्रकार दिखाते रहिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। धन्यवाद।